नमस्का, सीनियर किचिंग में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे दलिया का पुलाव, जो बहुत ही हेल्दी भरा होता है, और बच्चों को तो कम पसंद आता है, लेकिन बड़े बड़े चाव से खाते हैं, पर इस तरीके से बनाएंगे आप, तो बच्चे भी बहुत तो चलिए आज हम बनाते हैं, दलिय का पुलाव, जो सामिग्री है, एक कटोरी दलिया, एक बड़े कटा हुआ प्यास, दो से तीन हरी मर्ची, गानिश के लिए धनिया, गरम मसाला, जीरा, लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, और धनिया पीसी हुई, और हम चौक में लेंगे दाल चीनी का छोटा सा टुकडा, दो लाउम, एक इलाइची, और एक तेजबाद पत्ता, जो इसमें हम सब्जिया यूज़ करेंगे, वो है, एक मीडियम, मीडियम आलू कटा हुआ, एक सिमला मिर्च कटा हुआ, आधा गाजर, छोटा गोभी, दो टमाटर, और थोड़े स लिप करेंगे, चुछलिए, मրचा खघेंची, जो यूज़ा से अधार, छोटा अधार, उसमें उसमें आख सकाध्या करेंगे, तो चलिए हम बनाते हैं, देखिया हम ने कडाई को गरम कर लिया है, अब इसमें कड़ा है, गीं भी हमारा गरम हो गया है, अब हम不ट्वियों जिसका हम पुलाव बनाएंगे तो आप इसको इसमें टांच्व कर देंगी और अच्छे से इसको साफ कर लिए हैं आप अच्छे से सब्सक्राइब हैं इसको भून लिजाए एक तब कोई चीज भूनते हैं तो ऐसी है फलके फॉर्म हो जाएगा आप चाहें तो भीना घी के भी से भून सकते हैं यह ब्राउन से वाइट फॉर्म में हो गया है अब यह अच्छे से भून गया है अब हम इसको अलग बर्तन में ट्रांसफर करें अब हम दो से तीन चमच घी लेंगे आप चाहें तो रिफैन में बना लेंगे हमारा घी यह गरम हो गया है मीडियम फ्लेम पे हैं गैस अब कैसा आदा अधा चमच जीरा अलाशत कोना ब्राउन जेर समघे है । मैं देक प्याइच को आपको अच्छे से समझ में आजाए देखे हमारा प्याज रोष्ट हो गया है ब्राउन किलर का अब इसमें हम डालेंगे एक तर्म धनिया पॉडर आधा चमर से थोड़ा सा कम हल्दी पॉडर आधा चमर लाल मर्ची थोड़ा सा गरम मसाला अब इसको अच्छे से धूनेंगे अब इसे हम डालेंगे साइज सब्जे एक एक करके आलू कि पुन्दा मिर्च गाज़र गाज़र में मीठापन होता है तो पुलाओं में अगर मीठापन जाद आजाएगा तो अच्छा निलेगे वो तेष्ट में अब हम इस सारे सब्जों को अच्छे से भूनेंगे तो द करें देखें हैं सब्जी है की सोफ हो गी है अब इसके हम डालेंगे छोड़ा दो बड़े इंतोर चमास नूस्टा नहीं झाले तो दच्छी तुछ बूल दाल लिए हमें उसल नहीं पंदिआ कि अब चुड़ने के बड़ डाला है है अब इसमें आले हम ताम श्वादों न नमक दाल देंगे थोड़ा और तॉप होने के लिए रख देंगे देखिए बिल्कुल यह हमारी सब्जी लमसब बहुत आधे से ज्यादा पक गई है अब हम इसमें जो मने भून के रखा तरही है दलिया इसको इसमें डालें इसको अच्छे से हम इलाएंगे इसमें आप चाह जाना हो तो साइस सब्सक्राइब काटिए और दूनिए और डाल के बना देजिए जट पड बन जाती है यह जलिया के पुलाओ अब देखिए हमारा यह हो गया है अब हम इसको कूकर में एक सीटी लगाएंगे मैंने से अपने कूकर में ट्रांसफर कर दिया इसको मैंने क्या हाँ और रखे से जैसे चावल के पुलाओ बनते हैं वैसे उसी हिसाब से नपने पनी दाल रहे हैं यह दल्या दाल्या घ्र staring की यह जाए हिस्टार खाय के और ऐस सी हो çi हैWhat अवं इसमें आप नमक के टेस्ट करें Bene minor Simone के नमक टैस्ट अब्याकियर नवह आप एक है कर नज सब दूए कि अपने आप से ही नििकल सबड़ लगाएंगे मीडियum व्लेम पे काथ देखे दल्या को प्राइड आइस चावल के तरह ही बिल्कुल बना है और देखे कितना अच्छा कलर है अब मैं इसको एक बाउल में सर्फ करके दिखाती हूं कि मैंने इसको बर्तर में आपको दिखा दिया अब हम थोड़ा से डालेंगे इसमें जन्या से गार्निश कर देंगे अब इसमें डालेंगे मक्षन के पीस आप चाहें तो इसे घी बटर किसी भी चीज से डाल के खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी लगता है गरम गरम खाये औ अब दल्या का प्लॉब बन के तयार है और खाये और एंज्जॉइ किजिए लाइक सिस्काइब और शेयर जादा से ज़्यादा कीजिए और फिर मिलेंगे नेशन वीडियो में नेशन रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाइबाइब